Israel Hamas युद्ध छिड़ने के बाद से ही उत्तरी फ्रंट पर इजरायली सेना और लेबनान के hezbollah के बीच टकराव और भी ज्यादा भीषण होता जा रहा है. Hezbollah एक के बाद एक बड़े हमले करके इजरायली सेना को झटके दे रहा है और इस सब के बीच एक ऐसी आशंका जताई जा रही है कि कहीं ये टकराव पूर्ण युद्ध का रूप न ले ले. लेकिन इस सब के बीच hezbollah ने एक नौ मिनट का वीडियो जारी करके Israel में हड़कंप मचा दिया है, जिससे इजरायली सेना की मुस्तैदी और सतर्कता पर बट्टा लग गया है. दरअसल hezbollah ने अपना एक जासूसी ड्रोन Israel के कब्जे वाले फिलिस्तीन के ऊपर भेजा था. ये ड्रोन काफी देर तक इस इलाके में उड़ान भरता रहा और इसने करीब नौ मिनट का एक वीडियो भी रिकॉर्ड कर लिया. ये ड्रोन किरियत शमोना, नहारिया, सफात, करमेल, अफूला और हाइफा बंदरगाह तक बगैर I D F की नजर में आए उड़ान भरता रहा और इस जासूसी ड्रोन ने I D F की कई संवेदनशील जगहों का वीडियो फुटेज भी रिकॉर्ड कर लिया. बड़ी बात यह है कि Israel का एयर डिफेंस सिस्टम भी इस ड्रोन को इंटरसेप्ट नहीं कर पाया और ये अपना मिशन पूरा करके वापस लेबनान के भीतर लौट आया. Hezbollah ने इस मिशन को होपोए मिशन का नाम दिया है. Hezbollah का दावा है कि उसने Israel की कई संवेदनशील जगहों की जानकारी जुटा ली है, जिसमें Israel की राफेल एडवांस डिफेंस कंपनी भी है, जो I D F के लिए हथियार बनाने का काम करती है. I D F के इस ड्रोन ने राफेल की कई फैक्ट्रियों, माल गोदामों और टेस्टिंग फील्ड का वीडियो रिकॉर्ड किया है, जहां पर आयरन डोम और David Sling air defence system को मैन्युफैक्चर और असेंबल किया जाता है. Hezbollah का दावा है कि उसके ड्रोन ने इन दोनों एयर डिफेंस के रॉकेट इंजन टेस्ट टनल और storage, air defence missile storage, missile उपकरण की मैन्युफैक्चरिंग की फैक्ट्रियों, कंट्रोल और गाइडेड सिस्टम फैक्ट्रियों की जानकारी जुटा ली है. आपको बता दें कि इस होपोए मिशन को पूरा करने के बाद Hezbollah का कहना है कि अब उसके पास कब्जे वाले फिलिस्तीन में Israel के कई अहम टारगेट्स की जानकारी इकट्ठा हो गई है, जिससे वो उनके ऊपर भीषण हमला कर सकता है.
वहीं दूसरी तरफ इस ऑपरेशन से Israel में हड़कंप मचा हुआ है और इस ऑपरेशन को लेकर इजरायली मीडिया का कहना है कि लेबनान का ड्रोन जिस तरह से Israel में घुस आया और वो नौ मिनट का वीडियो रिकॉर्ड कर अहम ठिकानों की जानकारी जुटाकर वापस लेबनान चला गया, ये Israel के लिए बहुत बड़ा फेलियर है। इजरायली मीडिया का कहना है कि अब एयरफोर्स को ये सूझ नहीं रहा है कि वो इस ऑपरेशन से उठे उन तमाम गंभीर सवालों का जवाब कैसे दें, जिससे I D F की बहुत बड़ी नाकामी उजागर हुई है। इजरायली मीडिया का कहना है कि एयरफोर्स को ये खुद पता नहीं है कि हाइफा बंदरगाह पर जहां Israel ने अपने सबसे महंगे संसाधन तैनात किए हैं, वहां पर यह ड्रोन कैसे पहुंचा। इसको लेकर Israel के चैनल ट्वेल्व न्यूज चैनल का कहना है कि hezbollah ने हमें दो दिनों तक सोने दिया और उसने पूरे हाइफा में हमारे सभी रणनीतिक जगहों का वीडियो बना लिया। वहीं कुछ मीडिया हाउस का ये भी कहना है कि इस वीडियो के जरिए hezbollah Israel को अपनी ताकत दिखाना चाहता है कि वो हवा, जमीन, समुद्र के जरिए Israel के भीतर मौजूद है और भविष्य में हमले की योजना बना रहा है। hezbollah Israel को बहुत बड़ा झटका देने में सक्षम है। वहीं इजरायली पत्रकार और अरब मामलों के जानकार जैकी ह्यूगी का कहना है कि hezbollah के इस वीडियो का मकसद Israel को अपना संदेश भेजना है कि अगर उसने लेबनान में अपने हमले कम नहीं किए तो वो अपनी और ज्यादा ताकत का इस्तेमाल करेगा और पूरा हाइफा उसके हमलों की जद में आ सकता है। वहीं कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस वीडियो के जरिए hezbollah Israel को ये दिखाना चाहता है कि वो अब Israel के आसमान में बेरोक टोक घुस सकता है।